अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे चिकन के समोसे। इसके लिए यहाँ पे हमने 300 ग्राम चिकन के रेशे लिए हुए। इसकी रेसिपी मैंने डाली हुई है, इसे किस तरीके से निकाल के स्टोर करके रखते हैं। यहाँ पे हमने एक बर्तन लिया हुआ है, बर्तन अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हमने चार टेबल स्पून तेल लिया हुआ है और वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया हुआ है। इसे दो मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पे हमने चार मीडियम साइज़ की प्याज ली हुई है, इसे बारीक चॉप करके रखा हुआ है, ये भी इसमें डालेंगे और दो मिनट तक भूनेंगे। इसे ज़्यादा नहीं हमको भूनना है। इसमें अभी हम चिकन के रेशे डालेंगे और दूसरे भी समोसे की रेसिपी मैंने डाली हुई है, आप चाहे तो देख सकते हैं। इसे भी हम दो मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। अभी इसमें हम गाजर डालेंगे। गाजर को हमने खीस के रखा हुआ है, दो गाजर ली हुई है और दो शिमला मिर्च ली हुई है, इसे बारीक चॉप करके रखा हुआ है। इन सब चीज़ों को हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। अभी इसमें हम तीखे के हिसाब से काली मिर्च का इस्तेमाल करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और एक मुट्ठी हरा धनिया डालेंगे और इसे पाँच मिनट तक हम कम आंच पे भूनेंगे। इसमें खुशबू आना स्टार्ट हो गई है। अभी हम गैस बंद करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसका कलर देखो माशाल्लाह कितना अच्छा आया है। इसे हम गैस से उतार के रखेंगे ठंडा होने के लिए। ये अच्छे से यहाँ पे ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद इसमें हम मेयोनीज़ का इस्तेमाल करेंगे। गरम इसमें हमको मेयोनीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप समोसे बना के रख सकते हैं फ्रीज़र में, टिफ़िन में देने या कोई आया तो अच्छे पड़ते और ये बहुत इजी है बनाना और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। यहाँ पे बैटर अच्छे से रेडी हो गया है। यहाँ पे हमने समोसे की पट्टी बनाई हुई है, इसकी भी रेसिपी मैंने डाली हुई है, आप चाहे तो देख सकते हैं। वो कितने अच्छे से बनाई हुई है माशाल्लाह। अभी यहाँ पे हम समोसे बनाएंगे। जो ब्राउन वाला हिस्सा है उसको हम अंदर लेंगे और इस तरीके से इसे फोल्ड करना है हमको। इस तरीके से हम अच्छे से इसे फोल्ड करेंगे और इसे आटे का घोल तैयार किया हुआ है, इससे हम पैक करेंगे ताकि समोसे जो है वो खुले नहीं। और यहाँ पे इसमें हम बैटर डालेंगे, नीचे तक हमको पूरा डालना है अच्छे से। देखो इस तरीके से हल्के हाथों से नीचे के हिस्से में भी हम डालेंगे, हल्के हल्के हाथों से प्रेस करेंगे तो आराम से नीचे तक जाएगा। इस तरीके से भी इसे पैक करना है और जो लास्ट कोना है उस पर भी हम ये आटे का घोल लगाएंगे और इसे अच्छे से पैक करेंगे। इस तरीके से हमको समोसे रेडी करना है। देखो ये कितने अच्छे से बन के रेडी हो गया है ना। यहाँ पे हमारे समोसे बन के अच्छे से रेडी हो गए पूरे। अब इसे हम फ्राई करेंगे। हमने यहाँ पे तेल लिया हुआ है, तेल अच्छे से गर्म हो गया है। गर्म होने के बाद इसे हम कम आंच पे रखेंगे और इसमें समोसे डालेंगे और कम आंच पे फ्राई करेंगे। ऐसे गोल्डन ब्राउन करना है हमको। देखो इसका कलर एक तरफ से चेंज हो गया है। अभी हम इसे दूसरी तरफ से पलटा के भी अच्छे से फ्राई करेंगे। यहाँ पे समोसे हमारे फ्राई होकर रेडी हो गए, इसे भी हम निकालेंगे और सर्व करेंगे। आप लोग भी बनाएं, आप लोग भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी।
हाय फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे मम्मा की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.